मैंने कल आप लोग को क्या का था क्या एजम्शन किया था कि कालकी 2898 AD एराउं 50 तू 55 करो इंडिया से नेट कलेक्शन कर सकती है लेकिन कालकी में मेरा जो एजम्शन ने फिर से तोर दिया सेकेंड डे में तोरा था हाट डे में तोरा और साधा कलेक्शन किया है येस कालकी 2098सी का कल इंडिया से Kollegen क्या है आपका 64.5 करो नेट और इसको अगर ग्रोस करते तो होता है आपका 77 कर और कल ओवरसीस से आये 31 करोब तो 77 करोब के साथ 31 करोब यद्ट करने पर होता है 108 सब्सक्राइब ये दूसरा दिने जो काल की 289 880 वाल वर भी 100 करोब्र कलेक्षन किया पहले दिन भे इसने 177 करो गा गा या क्लेक्शन किया था ये दूस्या दीमे अ यह 100 क्रोर का क्राउस किया और सेकेंडे में इसमुवी का वर्ल राइट ग्रॉस क्रोर और इसमें से ओवर्सीस से आये 116 क्रोर और इंडिया से ग्रॉस आये आपका 259.5 क्रोर अगा नेट देखें फिर भी 217 क्रोर 40 लक्स नेट आये तो यह काफी अच्छा क्लेक्शन और से चल रहा है, 100% में श्योर हो कि यह भी 500 क्रोर का वाल्ड वाइट क्रोस जो आक रहा है वो क्रोस कर जाएगा, क्योंकि देखिये कल से तो आज 100% इसका ज्यादा क्लेक्शन होने वाला है, कल इंडिया और साथ आफ्रीका का मैच था, फिर भी इस मूवी का उकुपेंसी बह मौनिंग में 56%, फिर आफ्रनून में 76% और इवनिंग शो में 78% और नाइट शो में जब इंडिया का मैच था, तब भी ते लिगो 2D वर्शन का वो में सी था, 84% सोचिए, हिंदी में देखिये, हिंदी में कल आपका 26% मौनिंग शो में 46% आपका आफ्रनून शो में और 47% इ हिंदी वर्शन ने बहतर परफॉर्म किया है, कल हिंदी वर्शन से आएए आपका 26% करोर, जब डेखू में आथा 23% करोर, और टेलेगू वर्शन से आए आपका 30.75% करोर ने, और जब डेखू में इस तेलेखू में आथा 28.65% करोर, तो कल सारे जगा में इंक्रीज हुए, इवन तमिल भर्षन में भी पांच करो रहा है जबकि सेकंड डे तुमें आपका 3.3 करोर मतलब सारे भर्षन ही कल इंक्रीज हुआ है आपका सेल और आज तो और भी ज्यादा होने वाला है मालायराम भर्षन से कलाया था आपका 4 करोर और करना भर्षन से 45 लक्स लेकिन फिर भी सेकंड दे से कल थार्डे काफी इंक्रीज जुआ है तो आज मिना पेडिक्शन ही है कि आज ये मुवी वाल्ड राइट एराउंड आपका कुछ भी ना हो 150 करोर के आसपरास बहुत कलेक्शन करेगी और इंडिया से इस मुवी का आज कलेक्शन होने वाला है नेट 80 करोर येस आप लोग जान लीजी इस मुवी का आज नेट 80 करोर कलेक्शन हो है क्योंकि मॉनिंग शो से काफी अच्छा पूटेंसी जा रहा है और एक बार जो स्ट स्टेट वाइस देख लेते है कि स्टेट वाइस मुवी ने कितना कलेक्शन के है कनाडा से आया है आपका 25.3 करोर और अंध्रपदेश आ पेलंगाना से आया है 122 करो 55 लक्स कामीनाव से आया है आपका 16.1 करोर और क्रादा से आया है आपका 8.8 करोर और नॉर्ट इंडिया स आपका 86.75 करोर ग्रोस तो आज मेरे ये पेडिक्षन है कि ये मुवी इंडिया से एराउंड 80 करोर नेट कलेक्शन करेगा और वाल्डवाइट ग्रोस देश्टो करेगा तो पहले चार दिन में ये मुवी 500 करोर का आकरा आसानी से क्रोस कर जागा वाल्डवाइट ग्रोस तो आज के लिए इतना ही अगर ये वीडियो आप लोगों का अच्छा लगए वीडियो को लाइक कीजिए कॉमन कीजिए श्यार कीजिए और नयने आप दिरके मेरे चैनल को सब्सक्काइब कीजिए